बहुजन हिताय, बहुजन सुखाय। omjaa एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां आप हम सब मिलकर काम करेंगे, कर सकते हैं और पैसे भी कमा सकते हैं। नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल omjaa पर स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वृषभ लग्न के जातकों को कौन-कौन से रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। मैं यहाँ पे लग्न की बात कर रहा हूँ, मैं राशि की बात नहीं कर रहा हूँ। और दूसरा, मैं कुछ ग्रहों की स्थिति के हिसाब से भी मैं आपको बताने जा रहा हूँ, तो बड़ा ही ध्यान से आप सुनिएगा। और आप अपने ज्योतिष से भी सलाह कर सकते हैं कि भाई लग्न के हिसाब से और ग्रहों की दशा देख के यदि वो रुद्राक्ष आपको बताते हैं तो काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होगा, क्योंकि रुद्राक्ष पर ग्रहों के साथ देवताओं का वास होता है। और कुंडली में त्रिकोण अर्थात लग्न, पंचम और नवम भाव सर्वाधिक बलशाली माना गया है। लग्न अर्थात जीवन, आयुष एवं आरोग्य, पंचम अर्थात बल, बुद्धि, विद्या और प्रसिद्धि, और नवम अर्थात भाग्य और धर्म। अतः लग्न के अनुसार कुंडली के त्रिकोण भाव के स्वामी ग्रह कभी अशुभ फल नहीं देते हैं, अशुभ स्थान पर रहने पर भी मदद ही करते हैं। तो जब भी आप रुद्राक्ष लें तो हमेशा लैब सर्टिफाइड लें, जेन्युइन लें। अगर लैब सर्टिफाइड है तो बिल्कुल आंख बंद करके लीजिए, किसी न किसी लैब का तो होगा ही, नहीं तो थोड़ा सा सेफ्टी रहता है। और यदि रुद्राक्ष महंगे हो तो आप एक्सरे रिपोर्ट के साथ में ले सकते हैं। omjaa.com पे आपको सारी चीज़ें जेन्युइन, ऑथेंटिक, लैब सर्टिफाइड और अभिमंत्रित भी मिल जाएगा यदि आप चाहेंगे तो। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। देखिए, प्रत्येक लग्न के लिए एक ग्रह ऐसा होता है जो योग कारक होने के कारण शुभ फलदायी होता है, और यदि वो ग्रह कुंडली में बलवान है और उस पर किसी पाप ग्रह का प्रभाव नहीं है तो यह अकेला ही जातकों को शिखर पर पहुंचा देता है। उसका रत्न धारण करना फलदायी होता है, चमत्कारी प्रभाव देता है। परंतु यदि यह अशुभ भाव में, अशुभ ग्रहों के प्रभाव से ग्रस्त है तो फिर जातक इस योग कारक ग्रह के अच्छे वाले प्रभाव से वंचित रह जाता है। तो ऐसी स्थिति में उसके अशुभ भाव जनित अशुभता को नष्ट करने के लिए रुद्राक्ष धारण किया जाता है। देखिए, रुद्राक्ष आप जब भी लें तो हमेशा थोड़ा सा बड़ा साइज़ का इसलिए बोलता हूँ लेने के लिए, वो थोड़ा सा महंगा होता है पर उसका जो इफेक्ट होता है वो काफ़ी अच्छा होता है।
और लग्न के लिए एक ग्रह ऐसा होता ही है जो योग कारक होने के कारण शुभ फलदायी होता है। तो वृषभ लग्न के लिए शनि, शुक्र और बुध योग कारक ग्रह हैं। इसमें neelam, हीरा और panna पहनना आपके लिए शुभ होगा, पर आपको तभी पहनना है जब आपके ज्योतिष आपको बताएं। तो कभी भी रत्न वगैरह पहनने के लिए आप ज्योतिष के पास जाइए, उनको अपना डेट ऑफ बर्थ बताइए, पूरा जन्म कुंडली दिखा के ही पहनिए आप। अब अष्टमेश गुरु और द्वादशेश मंगल के अशुभ प्रभाव से मुक्ति के लिए पांच मुखी और तीन मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। देखिए, सब सस्ते रुद्राक्ष होते हैं, महंगे रुद्राक्ष नहीं होते हैं। सूर्य और चंद्रमा भी इस लग्न के लिए बाधा कारक है, तो इनके लिए एक मुखी या दो मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। अभी एक मुखी रुद्राक्ष है वो आपका रामेश्वरम का भी मिलेगा, नेपाल का तो मिलना बड़ा दुर्लभ है। तो अंडर डेवलप्ड जो होता है, जिसकी एक ही धारी पूरी तरह से डेवलप होती है, उसे भी वो लोग एक मुखी समझ के पहनते हैं। अंधमुखी मिलता है तो उसे भी एक मुखी के करीब माना जाता है। और नहीं तो फिर आप सवार रुद्राक्ष तो पहन नहीं सकते। सवार रुद्राक्ष का रिजल्ट भी अच्छा ही होता है। अब दो मुखी, दो मुखी भी अगेन रामेश्वरम का भी होता है, हिमालयन का भी होता है और नेपाल का भी होता है। तो जब आप नेपाल का लेते हैं तो फिर वहाँ पे लैब की बात आ जाती है, तो लैब ही आपको बताएगा कि नेपाली है या हिमालयन है, क्योंकि दोनों में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो शनि, शुक्र और बुध भी यदि छठे, आठवें और बारहवें स्थान पर आ जाते हैं तो रत्न की अपेक्षा सात मुखी, छः मुखी और चार मुखी रुद्राक्ष धारण करना सबसे श्रेष्ठ कर होता है। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।